Hello friends, मैं हूँ आपकी host or दोस भारती और आज मैं आपके लिए एक और बहुत नेंट्रेस्टिंग सी गेम लेकर आई हूँ और यह आपकी kitchen theme party के लिए perfect गेम है बहुत नेंट्रेस्टिंग और simple सी गेम है इसे आप ladies kitty में तो खेली सकते हो और अगर dents kitty में या couple kitty में खेलना चाहते हो तो वहाँ भी खेल सकते हो तो चलिए आज की game आपको उताते हैं कि क्या चाहिए यहाँ पर आप देख सकते हो कोई में पाद potatoes हैं साथ में straws हैं और कुछ मैंने यहाँ पर beads ले हुए हैं और साथ में beads अगर आपके पास available हो तो ठीक है अगर beads ना हो तो आप इस तरह से buttons भी ले जकते हो तो game आपको कैसे खेलनी हैं यह group game है और सभी एक साथ खेलेंगे इसमें आप एक मिनर का time दीजे या half मिनर का time दीजे और इसको खेलना कैसे है उसको बताने से पहले छोड़ी से request करना चाहती हूँ कि प्लीज मेरे चैनल को subscribe करें और उसके बाद bell icon आएगा आप उसको press करोगी तो आपको मेरे वीडियो की updates मिलेगे जिन से आप परवर्ट से मेरे game देख सकते हो तो चलिए आज की game आपके साथ share करते है कि कैसे केलनी है सबसे पहले यहाँ पर जो potatoes देख रहे हूँ आप यह थोड़े से मैंने पार बॉil कर दिये हैं तो जितने भी आपके members है 10 है 15 है आप उतने potatoes ले ले लिजिए यानि एक member को एक ही potato देना है और उसके बाद उन्हें 6 straws देने है और साथ में उतने ही beats देने है अब जैसे आप start बोलोगे तो उन्हें इन straws को इस potato में लगाना है और उसके बाद उपर वाला जो हिससा उसको tilt करना है और उसके उपर beat रखना है तो जो minimum time में या half minute में starts को complete कर लेगा वह आपका winner तो चलिए एक छोटा सा download देती हूँ आपको कि इस game को खेलना कैसे है और मैं साथ में आपके साथ खेल भी लूँगी तो चलिए start करते हैं तो मेरा समय शुरू होता है अब यह मुझे इस तरह से side से लगाना है इस तरह से hold कर देना है बीट को फिर मुझे दूसरा लगाना है यह भी मैं side पे ही लगाऊंगी यह आपको जादा boil नहीं करने है पटाटो तो आपको थोड़े से power boil ही रखने है ताकि थोड़ी से difficulty आए उनको इस game को खेलने में तो जिनके उपर beads रखे होंगे तो वही count होंगे straws अगर straws अकेले लगा लेते हैं तो वह count नहीं होंगे अब I think मेरा time खतम होने वाला है तो मैं फटाफट से beads रख लेती हूँ ताकि मेरे beads वाले straws जो हैं वह count हो जाए stop time यहां पर मेरा खतम होता है तो आप देख सकते हो कि यहां पर four straws five straws लगा दिये हैं मैंने और उनके उपर four के उपर मैंने beads लगा दिये हैं मुझे तो बहुत मज़ा है आपके साथ इस game को खेल कर आप भी से खेलिए आपको अच्छे लगे तो प्लीज इसे like करें comment करें और अपनी friends के साथ share जरूर करें thank you bye take care